आगरा में सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल सी न्यूज़ के ऐप को आज ही गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करें।
रोडवेज से आए दिन होने वाले एक्सीडेंट की वजह से यात्रियों की जान जा रही है, जिसके चलते अधिकारियों ने चालक परिचालकों को टिप्स दिए हैं। एक्सप्रेस वे पर तेज गति पर बस दौड़ाने के बजाय सीमित गति सीमा पर बस चलाने के निर्देश दिए गए हैं। इसके साथ ही सड़क पर आगे चल रहे वाहन से दूरी बनाए रखने के भी आदेश दिए गए हैं। रोडवेज बसों से आए दिन होने वाले एक्सीडेंट से यात्रियों की जान जा रही है। इसके चलते चालक परिचालकों की कानपुर प्रशिक्षण केंद्र में ट्रेनिंग भी दी जा रही है। एआरएम जयकरण का कहना है कि सड़क सुरक्षा माह के तहत चालक परिचालकों को जागरूक किया जा रहा है। इसके साथ ही हर चालक को प्रशिक्षण के लिए कानपुर ट्रेनिंग के लिए भेजा जा रहा है।
सड़क सुरक्षा माह के तहत हमारे द्वारा चालक परिचालकों को रोजाना काउंसलिंग की जा रही है। कोहरे में गाड़ी की स्पीड बिल्कुल धीमे रखें, अगर ज़्यादा कोहरा है तो उसको गाड़ी रोक दें। उनके चालक परिचालकों के लिए जूते और चाय का जो केतली है बड़ी सी, वो उपलब्ध कराई गई है। और चालकों से बार बार अनुरोध किया जा रहा है कि चालक नशे की हालत में गाड़ी कदापि न चलावें, सीट बेल्ट का प्रयोग करें। अगर एक्सप्रेसवे में गाड़ी चला रहे हैं तो कम से कम सात मीटर की दूरी अगले वाहन से बना करके रखें। और अगर हमारी महिला बुजुर्ग है या छोटी है तो उनके साथ में माता और बहन का बर्ताव करें।
एक्सप्रेस वे पर तेज गति से बस दौड़ाने से हादसा होने की संभावना बनी रहती है। इस वजह से सीमित गति सीमा 55 से पैंसठ किलोमीटर प्रति घंटे के हिसाब से बस चलाने के आदेश चालकों को दिए गए हैं। इसके साथ साथ आगे चल रहे वाहन से दूरी बनाकर चलने के लिए भी कहा गया है, जिससे आगे वाले वाहन के ब्रेक लेने पर बस को कंट्रोल किया जा सके।
स्पीड कंट्रोल के बारे में जहाँ तक मैं बताना चाहूँगा, हमारी प्रत्येक बस में स्पीड कंट्रोल डिवाइज़र डिवाइडर लगे हुए हैं। वो स्टैंडर्ड मानक पचपन और पैंसठ के बीच का है। पैंसठ और पचपन किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से ही हमारी गाड़ियाँ चल रही हैं बराबर। और पिछले माह भी हमारा डिपो में से कोई एक्सीडेंट नहीं हुआ है और फरवरी अभी तक हमारी बसों से कोई एक्सीडेंट नहीं हो रहा है। चालक परिचालक पूर्ण मनोयोग के साथ काम कर रहे हैं और अच्छी से अच्छी आय लाने के लिए भी उनको प्रेरित किया जा रहा है।
एआरएम जयकरण का कहना है कि कानपुर से प्रशिक्षण लेकर लौट रहे चालकों में काफी सुधार हुआ है। अच्छा डीजल औसत लाने के साथ कई कमियाँ दूर हो रही हैं। एक्सप्रेस वे पर चालक बस को तेजी से दौड़ाते हैं। इसको लेकर प्रत्येक रोडवेज बस में स्पीड कंट्रोल डिवाइस लगाई गई है। Umesh Sharma, Sea News Agra.